27 दिसंबर को साल का अंतिम बुधवार है और इस दिन ब्रह्म योग, इंद्र योग समेत कई शुभ योग बन रहे हैं। इसके साथ ही बुधवार के दिन चंद्रमा budh grah की राशि मिथुन में संचार करने वाले हैं, जिससे इस दिन का महत्व भी बढ़ गया है। ज्योतिष शास्त्र में बुधवार का दिन बुद्धि के देवता budh grah और प्रथम पूज्य भगवान गणेश को समर्पित है। ऐसे में इस दिन ज्योतिष के कुछ विशेष उपाय किए जाएं तो budh grah की कृपा से नौकरी व कारोबार में वृद्धि के साथ बुद्धि का विकास होता है और भगवान गणेश की कृपा से सभी विघ्न दूर होते हैं। साथ ही कुंडली में budh grah की स्थिति भी मजबूत होती है। आइये जानते हैं साल के अंतिम बुधवार को कौन से उपाय करने चाहिए। budhvarkeupay। साल के अंतिम बुधवार को रात में करें ये आसान उपाय, बुद्धि व समृद्धि में होगी वृद्धि। भगवान गणेश को लगाएं इस चीज़ का भोग। भगवान गणेश को लगाएं इस चीज़ का भोग। साल के अंतिम बुधवार को कई शुभ योग बन रहे हैं, इस वजह से बुधवार के दिन का महत्व बढ़ गया है। बुधवार के दिन उपवास रखें और भगवान गणेश को गीले चावल का भोग लगाएं। भगवान गणेश को गीले चावल इसलिए चढ़ाए जाते हैं क्योंकि उनका एक दांत टूटा हुआ है और सूखा चावल बहुत कठोर होता है, जिसकी वजह ganesh ji सूखे चावल को स्वीकार नहीं कर पाते। इसलिए भगवान गणेश को गीले चावल अर्पित करना चाहिए। गीले चावल के साथ भगवान गणेश को नारियल या फिर नारियल से बनी मिठाई भी अर्पित करनी चाहिए। साल के अंतिम बुधवार की रात को एक नारियल लें और उसको सिरहाने रखकर सो जाएं। अगले दिन स्नान व ध्यान करने के बाद ganesh ji के मंदिर में जाकर नारियल के साथ कुछ दक्षिणा रखें और मंदिर में चढ़ा दें। इसके बाद श्री संकटनाशन गणेश स्तोत्र का पाठ करें। ऐसा करने से जीवन में चल रहे सभी विघ्न दूर हो जाते हैं और समृद्धि, धन और वैभव में वृद्धि होती है। साथ ही राहु के अशुभ प्रभाव में भी कमी आती है। अगर आप कर्ज की समस्या से परेशान हैं तो बुधवार के दिन भगवान गणेश को 11 दूर्वा अर्पित करें और ऋणहर्ता गणेश स्तोत्र का पाठ करें। ऐसा करने से धीरे-धीरे धन प्राप्ति के मार्ग बनने लगते हैं और आपको कर्ज से मुक्ति भी मिलती है। साथ ही कुंडली में बुध की स्थिति मजबूत होती है, जिससे तर्क क्षमता, बुद्धि, अच्छा संचार कौशल आदि में वृद्धि में होती है। साल के अंतिम बुधवार की रात अपने सिरहाने 6 इलायची रखकर सो जाएं, उसके बाद अगले दिन उनको किसी सुनसान जगह पर रख दें। ऐसा करने से कुंडली में budh grah की स्थिति मजबूत होती है और धन व वैभव में वृद्धि होती है। साथ ही नौकरी व कारोबार में जो भी समस्याएं चल रही थी वह भी दूर हो जाएंगी और आपके करियर में तरक्की के योग भी बनेंगे। साल के अंतिम बुधवार को हरी मूंग दाल का दान अवश्य करें और इस दिन हरे कपड़े पहनें या कम से कम हरा रुमाल रखें। साथ ही गाय को हरी घास या पालक अवश्य खिलाएं। ऐसा करने से कुंडली में budh grah की स्थिति मजबूत होती है।
इसके बाद शाम के समय वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्न कुरु में देव सर्वकार्येषु सर्वदा मंत्र का 108 बार जप करें। इससे सभी विघ्न व बाधाएं दूर होती हैं और धन के साथ आपकी प्रतिष्ठा में अच्छी वृद्धि होती है।